हेलो एवरीवन, आज के चैप्टर में हम देखने वाले हैं server side scripting लैंग्वेज के बारे में। तो ये फिफ्थ नंबर का चैप्टर है HSC science का, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये समझ लेना कि PHP होता क्या है और स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज क्या होता है। जैसे कि पहले सेशन में मैंने बताया कि JavaScript के कि स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज एक बैकग्राउंड लैंग्वेज की तरह काम करती है कि फ्रंट एंड में आपका html होता है और html में कुछ प्रोसेसिंग पावर देना है तो एक सेकेंड लैंग्वेज का आपको हेल्प लेना पड़ता है, उसे स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज बोला जाता है, ठीक है। इन शॉर्ट, अगर आपको कुछ बैकग्राउंड प्रोसेसिंग करनी है html के साथ तो फिर आपको स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज की हेल्प लेनी होती है। स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज से आपका जो html page है वो इंटरैक्टिव हो जाता है, इंटरैक्टिव वेब पेज, उसे लाइव पेज भी बोला जाता है कि आपका पेज थोड़ा अट्रैक्टिव भी लगेगा, उसके बाद डायनामिक भी होगा। डायनामिक मीन्स आप उस पेज में कुछ चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो PHP, PHP का फुल फॉर्म क्या होता है? देखो, जो पहले PHP का फुल फॉर्म होता था वो उसे पर्सनल होम पेज बोलते थे, पर्सनल होम पेज। लेकिन अभी PHP का जो फुल फॉर्म है वो चेंज किया गया है और उसे अभी बोला जाता है हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर, ठीक है। क्या बोलते हैं? हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर अभी बोला जाता है, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर, ठीक है। तो और एक जो PHP है ना, ओपन सोर्स है। Open source means free to use है। इसको यूज करने के लिए आपको कोई भी लाइसेंस परचेज करने की जरूरत है नहीं, ओके। वैसे जावा भी ओपन सोर्स होता है ना। It can be embedded with HTML, ये html के साथ एम्बेड कर सकते हो, मीन्स html के साथ मिक्स कर सकते हो, उसके साथ यूज कर सकते हो। Next, PHP run on various platform. देखो PHP जो लैंग्वेज है ना, ये वेरियस प्लेटफॉर्म के ऊपर रन हो सकते हैं। प्लेटफॉर्म बोले तो लिनक्स, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का अलग से प्लेटफॉर्म होता है। यूनिक्स, यूनिक्स का अपना अलग होता है। एप्पल का मैक ओएस होता है, विंडोज ओएस, ये डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो उसके ऊपर ये PHP इजीली रन होता है। तो कोई भी डाउट नहीं है इसमें कि PHP ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज है। Now PHP is a compatible with almost all server technology. जो भी जितनी सर्वर टेक्नोलॉजीज है उसके साथ ये सपोर्ट करती है। कॉम्पिटिटिबल मीन्स सपोर्ट करती है, ठीक है। तो उसमें जैम सर्वर आता है, अपाची आता है, उसके बाद इग्निस आता है, लाइट पीडी आता है, ये सारे जो सर्वर सॉफ्टवेयर है उनके साथ ये सपोर्ट कर जाती है। Now PHP support wide range of database, वो तो एक सिंपल ऑब्वियस बात है। PHP is a free and one can download it freely. PHP free है, उसी ओपन सोर्स बोलते हैं ना, फ्री मीन्स ओपन सोर्स, ठीक है। Now PHP Can run on server side effectively, means PHP language server side में रन होती है। अभी ये हो गया थोड़ा शॉर्ट इंट्रोडक्शन। अभी मैं थोड़ा आपको अच्छे से समझाता हूँ कि PHP लैंग्वेज ये सर्वर साइड लैंग्वेज कहलाता है। PHP लैंग्वेज ये सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज कहलाता है। क्यों? देखो, ये रन करने के लिए आपको एक सर्वर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है, और ये जो PHP लैंग्वेज होता है ना, ये सर्वर में ही रन होता है। अभी आप बोलोगे सर ये क्लाइंट क्या है, सर्वर क्या है। देखो, कोई वेबसाइट है, अगर कोई वेबसाइट है तो उसका कुछ रिपोजिटरी होगा, मीन्स कुछ तो इंफॉर्मेशन कहीं ना कहीं स्टोर होगा, ठीक है। तो वो स्टोर जहाँ होता है ना, वो एक लोकेशन, तो वो सर्वर कहलाता है। सेंट्रल रिपोजिटरी कि जहाँ वेबसाइट की पूरी इंफॉर्मेशन, वेबसाइट कोई वीडियो हो, वेबसाइट की कोई इमेज हो, वो सब है, वेबसाइट का कोई पेज हो, वो सब उस सर्वर में स्टोर किया जाता है। तो सर्वर एक सेंटर रिपोजिटरी के तरह काम करता है, या जैसे आपके घर में पानी आता है, ठीक है, अगर वाटर टैंक, अगर पूरे शहर में, पूरे सिटी में एक सेंट्रल वाटर टैंक होता है, तो वहाँ से आपके घर में पानी आता है, ठीक है। तो वो जो वाटर टैंक है ना, एक सर्वर की तरह काम करता है और वहाँ से पानी हर घर में डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो जो server means water tank server कहलाएगा, और आपके घर में जो नल आता है उसे आप क्लाइंट बोल सकते हो। मीन्स आपके पास अगर आप पीसी है या COMPUTER है, उसमें आपने वेब ब्राउज़र ओपन किया है ना, तो आप क्लाइंट हो गए। और क्या कर रहे हो, आप वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो, तो सेंट्रल रिपोजिटरी में से कुछ डेटा एक्सेस कर रहे हो, तो आप क्लाइंट कहलाते हैं। मीन्स इन शॉर्ट इतना ही है। तो चलो, अभी इतना टाइम नहीं एक्सप्लेनेशन के लिए, लेकिन थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन देना बनता था, इसलिए मैंने दे दिया। तो चलो शुरू करते अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, सर्वर किससे बोलते हैं। A server is a computer system that serves as a centre repository of data. Centre repository की तरह काम करता है सर्वर, ठीक है, बस। And share data with client, जो सेंटर रिपोजिटरी की तरह काम करता है और अपने क्लाइंट के साथ डेटा शेयर करता है। सिंपल है कि कोई वेबसाइट है तो उसका डेटा कहीं ना कहीं स्टोर होगा, तो वो जहाँ स्टोर होता है ना, वो होता है सर्वर। और आप वो डेटा जिस डिवाइस के थ्रू एक्सेस कर रहे हो वो हो जाता है क्लाइंट। फॉर एग्जांपल, मैं मोबाइल से वो वेबसाइट एक्सेस कर रहा हूँ तो मेरा मोबाइल क्लाइंट हो गया। मोबाइल में जो ब्राउज़र ओपन करेगा ना उसे, वो क्लाइंट हो गया, ठीक है। जहाँ से वो डेटा आ रहा है वो होता है सर्वर, ठीक है। कभी-कभी सर्वर डाउन होता है तो वेबसाइट ओपन नहीं होती, क्योंकि सर जो सेंट्रल रिपोजिटरी उसमें ही डेटा नहीं है या उसमें ही खराबी आ गई है, तो फिर कहाँ से आएगा आपके घर में आ, पानी या जो भी है आप कहलाते हो। मीन्स नल एंड पानी का मैंने एग्जांपल दिया क्योंकि आपको समझ में आ जाए अच्छे से, इसलिए, ठीक है। Now next, environment that run the scripting language is term as a web browser. जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को रन करता है ना, उसे वेब ब्राउजर बोलते हैं, ठीक है। कौन सी सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी जहाँ रन होती है वो होता है ब्राउजर। Now next, Web server generate dynamic web pages, ठीक है, web server generate dynamic web pages. अभी इसमें exam में क्या पूछ सकते हैं? Exam में सबसे पहले पूछेंगे फुल फॉर्म ऑफ PHP, ठीक है, ये यहाँ दिया हुआ है। उसके बाद ट्रू और फॉल्स में पूछ सकते हैं कि HTML में आप PHP एम्बेड कर सकते हो क्या? यस, कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद फीचर्स ऑफ PHP पूछेंगे, तो पूछेंगे कि PHP is a platform independence में वेरियस प्लेटफॉर्म के ऊपर रन होती है, ट्रू, यस होती है। PHP compatible with all server technologies, yes, सबके पास ये सपोर्ट करती है। PHP support wide range of database, yes करती है। PHP is a free means open source, वही बात हो गई। And PHP is a server side scripting language, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि PHP आपका सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और JavaScript आपका क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, इस जो आपका syllabus दिया हुआ है, ठीक है ना। सर्वर साइड का डेफिनेशन पूछ, पूछ सकते हैं कि सर्वर बताओ क्या सर्वर होता है, सर्वर की डेफिनेशन पूछेंगे। तो ये जो भी मैंने मार्क किया है ना, ये हंड्रेड परसेंट आई पूछेंगे ही इसमें से, ठीक है ना। <clears throat> नेक्स्ट क्या है? Web server generate dynamic web pages, web server generate dynamic web pages, ये भी पूछेंगे। डायनामिक वेब पेज किसे बोलते हैं? कि जिस वेब पेज के ऊपर आप कुछ लाइव एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते हो। कैसे? कि मैंने बटन के ऊपर क्लिक किया और उसके बाद वो डेटा कहीं ना कहीं ट्रांसफर हो गया, तो ये हो गया एक लाइव एग्जाम्पल, ऐसे होता है। या मैंने बटन के ऊपर क्लिक किया और पेज का बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया, ये एक लाइव एग्जाम्पल हो गया, डायनामिक वेब पेज का एग्जाम्पल हो गया कि आप पेज के ऊपर जो भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हो ना उसका इफेक्ट इमीडिएटली दिख जाता है, वो होता है डायनामिक वेब पेज, ठीक है ना। इसे इंटरैक्टिव वेबसाइट भी बोला जाता है, इंटरैक्टिव कि यूजर वेबसाइट के साथ इंटरेक्ट कर रहा है और वो वेबसाइट यूजर के अकॉर्डिंगली काम कर रही है, बस इंटरैक्टिव वेबसाइट इसे ही बोलते हैं ना। Few programming language for server side scripting language पूछेंगे आपको कि identify the server side programming language among the following, तो PHP एक कहलाएगा, जावा एंड जावा जेएसपी, जेएसपी का फुल फॉर्म होता है जावा सर्वर पेज, ये उसका फुल फॉर्म होता है। पाइथन, पाइथन भी ये एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज कहलाती है। Now PHP parser, web server and web browser, ठीक है, ये क्या है? ये थ्री कंपोनेंट्स है PHP के, PHP parser, web server and web browser, ठीक है। PHP पार्सर मीन्स ये कन्वर्जन पर्पस के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो उसके बाद वेब सर्वर जहाँ वेबसाइट स्टोर होती है, वेब ब्राउजर ये क्लाइंट होता है। तो PHP रन करने के लिए तीन, तीनों की जरूरत होती है। Now PHP program output with web browser viewing in PHP page through the server, means ये कुछ है नहीं, इसका मीनिंग निकलता है, ठीक है। In short PHP hide the code from the user, ये इंपॉर्टेंट, ये 100% ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा कि जो PHP होता है ना, PHP ये सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और ये सिक्योर बोला जाता है। क्यों? क्योंकि PHP का कोड यूजर नहीं देख सकता। अदरवाइज अगर क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है ना JavaScript, तो उसका कोड देख सकता है यूजर। फॉर एग्जाम्पल कि चलो कोई फेसबुक की वेबसाइट है और मैंने, अ, मेरे ब्राउज़र में उसे ओपन किया हुआ है, तो मैं फेसबुक का कोड देख सकता हूँ कि जो भी क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज में कोड लिखा है ना, मैं यहाँ देख सकता हूँ, HTML पेज देख सकता हूँ। कैसे देखना होता है? राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स करके देखना होता है, सब आपको डेटा मिल जाता है। लेकिन सर्वर साइड का ऐसे नहीं होता है, उसका जो डेटा है ना सर्वर में होता है और यूज़र को, यूज़र उसे देख नहीं पाता है, उसे, उससे ये डेटा हाइड होता है। ये फीचर होता है PHP का, ये पूछेंगे exam में ना। PHP is a most popular and frequently used world wide web server side scripting language, बस यही है ना। इसके कुछ फीचर्स दिए हुए हैं, सिंपल है, यूज करने के लिए सिंपल है, इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। अभी इंटरप्रेटेड लैंग्वेज जिसे बोला जाता है कि जो आपने लिखा है ना उसे तुरंत आप रन करके देख सकते हो, उस, उसको इंटरमीडिएट की ज़रूरत नहीं पड़ती है या उसे कंपाइल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो no need of compilation, PHP को कंपाइलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। PHP फास्टर है, ऐसे सब बोलते हैं PHP फास्टर है, तो हो सकता है PHP फास्टर है। वैसे बाकी लैंग्वेजेस भी फास्टर है as compare to JSP and ASP। ASP ये डॉट नेट का लैंग्वेज मीन्स माइक्रोसॉफ्ट का लैंग्वेज है ASP, ठीक है। तो ना ASP का full form I think abstract server pages है ना। ओपन सोर्स, ओपन सोर्स में फ्री है, आप डाउनलोड कर सकते हैं, यूज कर सकते हो, कोई आपसे पैसे नहीं लेगा। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर रन हो सकती है, किसी भी, अ, ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ ये रन हो, रन कर सकती है। नाउ अभी सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है केस सेंसिटिव। देखो PHP केस सेंसिटिव है, लेकिन फुल्ली केस सेंसिटिव नहीं है। आप बोलेंगे फुल्ली या पार्शियली क्या होता है? देखो PHP केस सेंसिटिव है, लेकिन वेरिएबल नेम के मामले में while declaring the variable name तो PHP केस सेंसिटिव है। लेकिन जहाँ कीवर्ड्स की बात आती है ना, कीवर्ड्स एंड फंक्शन नेम, तो PHP केस सेंसिटिव नहीं होता है। फिर भी PHP को केस सेंसिटिव लैंग्वेज बोला सकता है, ठीक है। क्यों? जब आप PHP में वेरिएबल का डिक्लेरेशन करते हो ना, तो अगर मैंने स्मॉल लेटर में लिखा है ना, तो उसका यूटिलाइजेशन, उसका एक्सेस भी स्मॉल लेटर में ही करना होगा। लेकिन कीवर्ड्स, कीवर्ड्स क्या होता है? इफ, एल्स, एको, ये सब कीवर्ड्स होते हैं। तो कीवर्ड्स, उसके बाद फंक्शन, क्लासेस नेम, ठीक है, ये सब आप नॉन सेंसिटिव, केस इनसेंसिटिव बोल सकते हो। क्यों? आप स्मॉल में लिखो और अपर में उसको एक्सेस करो, चलेगा, ठीक है। तो वेरिएबल में केस सेंसिटिव है और, अ, कीवर्ड्स एंड फंक्शन नेम में, क्लास नेम में ये केस सेंसिटिव नहीं है। अभी ये आप ऐसे याद रखना, ये मोस्ट 100% IMP question, ये फंसाने के लिए आपको ये पूछेंगे ही पूछेंगे, ठीक है, तो याद रखना। नाउ वेरिएबल डिक्लेरेशन कैसे किया जाता है PHP में, ऐसे डॉलर लिखते हैं और वेरिएबल लिखा ए, ए लिखा है ना, यूज करते टाइम मुझे स्मॉल ए लिखना करना होगा, ठीक है। अगर मैंने कैपिटल ए लिखा है, यूज करते टाइम भी कैपिटल ए ही लिखना होगा। लेकिन फंक्शन का ऐसे नहीं है, फंक्शन, कीवर्ड्स या क्लास नेम इनका ऐसे नहीं है। अगर आपने स्मॉल लेटर में लिखा है और यूज़ करते टाइम आप कैपिटल यूज़ कर रहे हो तो भी चलेगा। चलो, एरर रिपोर्टिंग फीचर भी प्रोवाइड करता है, मीन्स अगर आपके प्रोग्राम में कुछ एरर है ना तो PHP बता देता है, ये भी फीचर है। अदरवाइज जो आपका JavaScript होता है ना उस पर एरर रिपोर्टिंग डिफिकल्ट हो जाती है। Next, real time access monitoring, access monitoring, देखो ये आपको एक फीचर प्रोवाइड करता है कि ये एक समरी प्रोवाइड करता है रिसेंट एक्सेस, किसने किसने एक्सेस किया है उसका एक लॉग शीट बनाता है, ठीक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। Loosely type language, loosely type language means आप वेरिएबल को डिक्लेयर किए बिना ही उसका इस्तेमाल कर सकते हो, मीन्स वेरिएबल का डेटा टाइप डिक्लेयर किए बिना उसका यूज कर सकते हो, इसे लूजली टाइप डेटा टाइप बोला जाता है, ठीक है। Variable uses without its declaration data type, means variable का डेटा टाइप डिक्लेयर किए बिना ही उसका यूज कर सकते हो। जैसे मैंने लिखा डॉलर, अभी मैं ड्रॉ करता हूँ थोड़ा सा, dollar A equal to zero. अभी इसका डेटा टाइप मैंने लिखा ही नहीं, फिर भी मैंने उसमें जीरो स्टोर कर दिया। अगर दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती तो फिर मुझे क्या करना होता, उसका डेटा टाइप मेंशन करना होता। वैसे जावा भी, JavaScript में भी नहीं करना होता है, तो JavaScript भी आप लूजली टाइप लैंग्वेज कह सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है, PHP लिखा कैसे जाता है, most important question. Less than question mark PHP and question mark PHP, इसके बीच में ही PHP कोड लिखा जाता है, ठीक है। PHP कोड HTML में लिखा जाता है और HTML में भी PHP कोड लिख सकते हैं, PHP में भी HTML कोड लिख सकते हैं एंड HTML में भी PHP कोड लिख सकते हैं, मीन्स दोनों एक, एक दूसरे के अंदर एम्बेड कर सकते हैं, तो ये फैसिलिटी मिल जाती है। तो नेक्स्ट यहाँ क्या दिया हुआ है, PHP जो का जो स्क्रिप्टिंग ब्लॉक है ना, स्क्रिप्टिंग जावा की तरह आप कहीं भी लिख सकते हो, आप हेड में लिखो, आप बॉडी में लिखो या HTML खत्म होने के बाद लिखो, आप कहीं भी स्क्रिप्टिंग का ब्लॉक लिख सकते हो। जैसे आप JavaScript का ब्लॉक कहीं भी लिख सकते हो ना स्क्रिप्टिंग का, वैसे ही PHP का ब्लॉक आप कहीं भी लिख सकते हो, ठीक है। तो इतना ही था। नाउ <clears throat> डॉट PHP ये PHP का एक्सटेंशन होता है। देखो अगर मैं PHP का कोई वेब पेज बना रहा हूँ तो उसका एक्सटेंशन डॉट PHP होता है, याद रखना PHP, ठीक है। और जैसे मैंने बोला कहीं भी प्लेस कर सकते हो। अभी एक सिंपल एग्जांपल दिया हेलो वर्ल्ड का, तो इको यूज करते कोई टेक्स्ट डिस्प्ले करना है वेब पेज के ऊपर तो इको कीवर्ड यूज करते। कौन सा कीवर्ड? इको। इको कीवर्ड से आप क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट डिस्प्ले करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये हो गया हाईलाइट। चलो मीन्स कुछ आउटपुट लाना है। अगर वही अगर आप JavaScript होता ना तो आपको डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखना होता, डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखना होता, लेकिन PHP में क्या लिखना होता है, एको। तो ऐसे भी आप पूछ सकते हैं कि चलो बताओ कि अगर PHP में आपको कुछ डॉक्यूमेंट के ऊपर राइट करना है तो कौन सा कीवर्ड्स यूज करते हैं, कौन सा कमांड यूज करते हैं, और नीचे नीचे ऑप्शन रहेगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट, एको और प्रिंट, ऐसे कुछ अलग से दिए जाएंगे, तो उसमें एको ये आपका करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। नेक्स्ट, कुछ PHP फ्रेमवर्क दिए हुए, उसके सिर्फ नाम रखो, याद रखो। ये सिम्फनी एंड लारेल, सॉरी लारावेल, ये दो PHP फ्रेमवर्क है। ये क्या होता है, ये फ्रेमवर्क क्या होता है ना, ये एक क्या बोलते हैं, एक स्ट्रक्चर होता है प्रोग्रामिंग का, जो आप रेडीमेड यूज कर सकते हो PHP के साथ। तो चलो ये ज़्यादा जानने की ज़रूरत है नहीं। How to execute PHP code, कुछ नहीं, PHP कोड आपको सर्वर में ही रन करना पड़ता है, आप ब्राउज़र में रन नहीं कर सकते डायरेक्टली। पहले तो आपको सर्वर ऑन करना पड़ता है, सर्वर में आपका वो रिपोजिटरी में आपका वेब पेज अपलोड करना होता है, और उसके बाद आप जाके कहीं जाके लोकल होस्ट ओपन करके अपना पेज रन करते हो, लेकिन exam में नहीं पूछते हैं। चलो ठीक है ना, आ, ऐसे पूछ सकते हैं कि PHP का पेज कहाँ स्टोर किया जाता है, तो रूट डायरेक्टरी में आपका PHP का पेज स्टोर किया जाता है, डब्ल्यू डब्ल्यू डायरेक्टरी में PHP का पेज स्टोर किया जाता है। ना PHP एक्सटेंशन हो गया। ना PHP केस सेंसिटिव कहाँ कहाँ फॉलो की जाती है, जैसे मैंने बताया ना कि जो भी वेरिएबल डिक्लेरेशन होता है ना ये केस सेंसिटिव होता है, ठीक है। लेकिन जो कीवर्ड्स होते हैं जैसे if, else, break, while, echo, ये केस इनसेंसिटिव होते हैं। आप कैपिटल में लिखो स्मॉल में लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ देखो एको कैपिटल में लिखा है और नीचे स्मॉल में लिखा है तो कोई फर्क नहीं पड़ा, आउटपुट तो आ गया, ये होता है, ठीक है। PHP variable, PHP variable कैसे लिखा जाता है? PHP वेरिएबल लिखने का एक मेथड है, आपको यूज करना होता है डॉलर साइन। जब भी आपको PHP वेरिएबल लिखना है तो उसको डॉलर साइन से ही लिखना होता है, तो always use dollar sign while declaring the PHP variable. तो सबसे पहले वेरिएबल क्या होता है, देखो variable use to store value, कुछ वैल्यू स्टोर कर रही है ना तो वेरिएबल का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, ये यही उसका मीनिंग है। तो ऐसे भी उसका डेफिनेशन होता है, variable is a memory location which store the value, ऐसे भी बोला जाता है, ठीक है। तो इन शॉर्ट समझ लो कि कुछ वैल्यू स्टोर करनी है ना तो मुझे कुछ कंटेनर चाहिए, तो वो होता है वेरिएबल। नेक्स्ट, अभी वेरिएबल नाम आप लिखने चाहते हो कि चलो मैं एक ए नाम का वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, बी नाम का वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, तो वेरिएबल क्रिएट करने के कुछ रूल्स है। पहला रूल मैंने आपको बताया, always start with dollar sign, ठीक है, डॉलर साइन से स्टार्ट होता है। और variable name must start with letter और अंडरस्कोर, ये दो के बिना ये स्टार्ट ही नहीं होता है। एक तो आप लेटर यूज कर लो या अंडरस्कोर यूज कर लो, आप डायरेक्टली नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते वेरिएबल का नाम। आप अल्फ़ाबेट अंडरस्कोर के बाद नंबर डाल सकते हो, लेकिन स्टार्टिंग में एक तो अल्फ़ाबेट होगा नहीं तो अंडरस्कोर होगा, ये इंपॉर्टेंट रूल है। और variable name can not start with number, ये ट्रू और फॉल्स भी पूछेंगे कि वेरिएबल का नाम, जैसे आ, इसके रूल है ना JavaScript के, वैसे ही इसके रूल है, सिर्फ डॉलर साइन छोड़ के। क्योंकि अगर यही आपका JavaScript होता ना, अगर आपको JavaScript में वेरिएबल डिक्लेयर करना होता था तो आप लिखते थे वेर, आप कौन सा कीवर्ड लिखते वेर एंड डायरेक्टली वेरिएबल का नाम। लेकिन अगर आप PHP यूज कर रहे हो तो वेर की जगह आपको डॉलर साइन लिखना होता है। क्या लिखना होता है? डॉलर साइन। एंड वेरिएबल का नाम ऑलवेज स्टार्ट विथ अंडरस्कोर या अल्फाबेट से स्टार्ट होगा। नाउ नेक्स्ट क्या है कि वेरिएबल जो नाम है ना उसमें ए टू जेड आ सकता है, जीरो टू नाइन आ सकता है एंड अंडरस्कोर आ सकता है। इसके अलावा कोई भी कैरेक्टर नहीं चलेगा। एक तो अल्फ़ाबेट चाहिए या तो नंबर चाहिए या अंडरस्कोर चाहिए, कोई भी स्पेशल सिंबल अलाउड नहीं है। जैसे स्टार हो गया, स्लैश हो गया, डॉट हो गया, ये अलाउड ही नहीं है। क्या क्या अलाउड है? सिर्फ alphabet, zero to nine number and underscore, यही इसे अल्फान्यूमेरिक भी बोला जाता है, ठीक है ना। Variable name are case sensitive, जैसे मैंने स्टार्टिंग से ही बोला है कि वेरिएबल नेम केस सेंसिटिव होता है। जैसे यहाँ दिया हुआ है कि डॉलर स्मॉल लेटर में एज लिखा हुआ है, ठीक है, डॉलर स्मॉल लेटर में एज लिखा है और कैपिटल में लिखा है, तो ये दोनों डिफरेंट है, ये दोनों सेम नहीं होंगे अभी, ये दोनों सेम नहीं होंगे। लेकिन अगर यहाँ फंक्शन नाम होता है ना, फंक्शन का नाम और दोनों एक स्मॉल में लिखा है एक अपर में लिखा है, तो ये सेम ही होते हैं, याद रखना ना। There are the three different variable scope. देखो अगर आप वेरिएबल क्रिएट कर रहे हो ना तो थ्री डिफरेंट स्कोप होते हैं। एक होता है लोकल, ग्लोबल एंड स्टैटिक होते हैं ना। इसका स्कोप लोकल ही है, ये आगे नहीं जाएगा, और ऐसे बोला जाता है इसका स्कोप ग्लोबल ये पूरी दुनिया में घूम सकता है। कोई स्टैटिक होता है कि जो अपनी वैल्यू प्रिजर्व करके रखता है, स्टैटिक, इसे स्टैटिक बोलते हैं ना। चलो एक वन बाय वन देखते हैं कि different type of variable and उसका स्कोप क्या होता है। Variable declare outside the function, अगर कोई फंक्शन ब्लॉक है और उसके आउटसाइड में आपने वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है तो वो कहलाता है ग्लोबल वेरिएबल। क्या कहलाता है? ग्लोबल वेरिएबल। और उसके कंपैरिजन में अगर वही वेरिएबल आपने फंक्शन के अंदर डिक्लेयर किया ना तो वो कहलाता है लोकल।
लोकल वेरिएबल कहलाता है। ठीक है, तो ये हो गया दो टाइप के वेरिएबल। चलो चलो अगर आपको वेरिएबल ग्लोबल बनाना है ना तो फंक्शन के बाहर डिक्लेयर कर लो। तो ये जो यहाँ वेरिएबल दिख रहा है ना, ये ग्लोबल वेरिएबल है, और ठीक है, और ग्लोबल वेरिएबल अगर फंक्शन में एक्सेस करना है ना तो ग्लोबल कीवर्ड यूज़ करते हैं कि अब मैंने ग्लोबल वेरिएबल तो डिक्लेयर किया है, अभी मुझे फंक्शन में उसका इस्तेमाल करना है, तो ग्लोबल कीवर्ड से आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये थे ग्लोबल एंड लोकल वेरिएबल। उसके बाद और एक वेरिएबल आता है स्टैटिक वेरिएबल। ठीक है, तो स्टैटिक वेरिएबल क्या होता है कि जो अपनी वैल्यू प्रिजर्व करके रखता है। लेकिन इसके पहले PHP allow store all global variable in array called as a global index। तो ये exam में पूछेंगे कि PHP जो ग्लोबल वेरिएबल एरे में स्टोर करता है उसे क्या बोलते हैं, उसे ग्लोबल इंडेक्स बोला जाता है। It hold the index of all variables. ठीक है, हो गया। When function is executed then all its variable are deleted. जब कोई फंक्शन एग्जीक्यूट होता है ना, कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है ना, तो वेरिएबल में जो भी वैल्यू है ना वो पहले डिलीट हो जाती है, और फिर से अगर आपने रन किया ना तो वैल्यू वो डिलीट, जो वैल्यू डिलीट हुई है ना वहाँ एम्प्टी आ जाता है और नए वैल्यू आ जाती है। तो ये बात याद रखना, जब भी आप प्रोग्राम रन करते हो ना, वेरिएबल में जो भी वैल्यू है ना वाइप आउट हो, वाइप आउट हो जाती है और नई वैल्यू उसकी जगह आती है। तो लेकिन आप चाहते हो कि वो वैल्यू ऐसे के ऐसे बनी रहे, वाइप आउट नहीं होनी चाहिए, तो फिर क्या करते हो आप उस वैल्यू को स्टैटिक बना देते हो by declaring variable name as a static. Static variable declare करते हो ना, तो स्टैटिक अगर कोई वेरिएबल है और आपने प्रोग्राम रीरन भी किया, रिस्टार्ट भी किया, तो उसकी वैल्यू वैसे की वैसे ही रहेगी, ये होता है। ठीक है, उसके बाद चलो, one can check the data type of variable is known as a var dump. Var dump ये जो मेथड है ना, इससे आप वेरिएबल का डेटा टाइप पता कर सकते हो, ये वेरिएबल कौन से डेटा टाइप बिलोंग करता है, कौन से डेटा टाइप से बिलोंग करता है। तो वो मेथड है वेरिएबल डंप। वेरिएबल डंप से आप पता कर सकते हो कि उस वेरिएबल का डेटा टाइप कौन सा है। जैसे यहाँ देखो, एक वेरिएबल लिया हुआ है हेलो वर्ल्ड, ठीक है, ये तो स्ट्रिंग डेटा टाइप दिख रहा है, तो मुझे पता करना है, तो मैंने क्या किया, echo var dump and dollar x, means dollar जो एक्स है ना, एक्स वेरिएबल का मुझे बताओ डेटा टाइप क्या है, तो मैंने डंप मेथड यूज किया, var अंडरस्कोर डंप। इस मेथड से आप पता कर सकते हो कि उस वेरिएबल का डेटा टाइप कौन सा है। तो अगर कोई डेटा टाइप स्ट्रिंग है ना, तो वो स्ट्रिंग का लेंथ भी रिटर्न करता है उस स्ट्रिंग के साथ, और अगर कोई इंटीजर है ना, तो वो इंटीजर के साथ भी उसका नंबर ऑफ इंटीजर रिटर्न करता है, उसका डेटा टाइप रिटर्न करता है। ठीक है, नाउ चलो और हाँ, अगर कोई बाइनरी डेटा है ना तो ट्रू और फॉल्स, तो वो बता देता है कि ये बुलियन डेटा टाइप है। ये तीन टाइप के हो गए। चलो नेक्स्ट, कमेंट इन PHP, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाएगा। कमेंट कैसे देते हैं, पहले बात समझ लो कि कमेंट कैसे बोलते हैं। कंसिडर करो मैं ये, ये मैंने ये प्रोग्राम लिखा हुआ है, ये मैंने नहीं, मीन्स बोर्ड ने जो भी ऑथर थे उन्होंने प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो ये एग्जीक्यूट होगा, ये एग्जीक्यूट होगा, लेकिन ये जो लिखा है ना स्टैटिक कीवर्ड, ये यूजर को समझने के लिए कुछ इंफॉर्मेशन लिखी है, ठीक है। तो लेकिन जब आप प्रोग्राम रन करोगे ना, ये इंफॉर्मेशन रन ही नहीं होगी, बाकी रन होगा लेकिन ये इसमें एग्जीक्यूट ही नहीं होने वाली। ये सिर्फ यूजर को समझने के लिए, जैसे आप कोई नोट बनाते हो ना तो समझने के लिए, वैसे ये नोट है, वो non executable part of the program, इसे नो, नोट बोलते हैं कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। तो PHP में कमेंट कैसे देते हैं? कमेंट के दो टाइप होते हैं, single line comment and multi line comment. अगर कोई कमेंट आपको एक ही लाइन में देना है तो उसे सिंगल लाइन कमेंट बोलते हैं, लेकिन कोई कमेंट आपको पैराग्राफ के साथ देना है ना, बड़ा सा दो तीन लाइन का पैराग्राफ लिखना है, तो उसे मल्टी लाइन कमेंट बोलते हैं। तो पहले सिंगल लाइन कमेंट स्टार्ट होती है डबल स्लैश है, एंड मल्टी लाइन सॉरी और हैश से भी होती है। अगर आपको सिंगल लाइन कमेंट देना है ना तो hash and double slash use करना होता है, तो सिंगल लाइन कमेंट डिक्लेयर हो जाती है। लेकिन अगर आपके पास मल्टीपल लाइंस है तो slash star and star slash mean जो बाकी लैंग्वेजेस में कमेंट के लिए सिंबल यूज करते हैं ना, वही इसमें यूज किया हुआ है, अलग से कुछ नहीं, ठीक है। जो PHP के ऑपरेटर्स है ना, प्लस माइनस एडिशन सब्सट्रैक्शन, उसके बाद लॉजिकल ऑपरेटर, कंपैरिजन ऑपरेटर, ये सब सिमिलर है PHP ऑपरेटर की तरह, ठीक है। Next, if statement, control structure in PHP। देखो आप अपनी प्रोग्राम का फ्लो कैसे कंट्रोल करते हैं। फ्लो मीन्स प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है लेकिन आप चाहते हो फ्लो डाइवर्ट किया जाए, तो if and else condition use करते हैं। If and else, तो इफ स्टेटमेंट क्या होता है? इफ स्टेटमेंट क्या होता है कि एक डिसीजन मेकर की तरह काम करता है। अगर डिसीजन कंडीशन मेट हो गई तो नीचे वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, और कंडीशन फॉल्स हो गई तो ये इसमें जो भी है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा। मीन्स इफ कंडीशन ट्रू तो ही वो ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है, और उस सिमिलर होता है इफ एंड एल्स, ठीक है। अगर कंडीशन ट्रू हो गई तो फर्स्ट ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, और कंडीशन फॉल्स हो गई तो एल्स पार्ट एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। ऐसे है, कभी कभी ऐसे होता है ना कि फर्स्ट पार्ट एग्जीक्यूट नहीं हुआ तो फिर उसकी जगह कुछ ना कुछ तो मैसेज आना चाहिए ना, तो वो होता है एल्स पार्ट। अगर कंडीशन ट्रू हो गई तो इफ वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है, कंडीशन फॉल्स हो गई तो एल्स वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है। तो ये होता है। यहाँ एग्जाम्पल दिया है कि marks is greater than sixty then pass with first class. अगर नहीं है सिक्सटी से ग्रेटर तो लिखो you can do better else में, तो ये होता है।
ठीक है, तो चलो नेक्स्ट क्या है, लूप स्ट्रक्चर। देखो लूप क्या होता है ना, बार बार कोई चीज़ अगर हो रही है ना उसे लूप बोला जाता है, और वैसे ही होता है प्रोग्राम के साथ। ये कंसिडर करो मुझे इंडिया नाम का जो वर्ड है ना ये टेन टाइम लिखना है, तो मैं सिंपली लिख सकता हूँ कि echo India, echo India, echo India, ten time में लिख दूंगा। लेकिन अगर यही बात वन थाउजेंड टाइम करनी है तो फिर मैं इतने स्टेटमेंट लिखूंगा क्या? नहीं, ये थोड़ा डोंकी वर्क हो जाएगा। थोड़ा स्मार्ट वर्क क्या करना होगा कि मैं एक लूप लूंगा। लूप कौन सा होता है? फॉर लूप, ठीक है। फॉर लूप में मैं वैल्यूज डालूंगा कि मेरा लूप हंड्रेड या वन थाउजेंड टाइम एग्जीक्यूट होना चाहिए, और जो कॉमन ब्लॉक है ना जैसे इंडिया वर्ड, मैं उस लूप के अंदर डाल दूंगा, ठीक है। तो इन सिंपल वर्ड कि loop are use to execute the same block of code repeatedly as a longer certain condition में। It means अगर कोई सर्टन कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है ना तो वो जो ब्लॉक दिया हुआ है ना लूप में वो एग्जीक्यूट होता रहेगा। इन शॉर्ट जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक वो लूप का ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, बस इतना ही था। नेक्स्ट, इसमें और ज़्यादा कुछ नहीं। हाँ, सिंटैक्स पूछ सकते हैं, फॉर लूप का सिंटैक्स क्या होता है, इनिशियलाइजेशन, उसके बाद condition and increment and decrement. जैसे JavaScript में होता है ना वैसे ही PHP में होता है, कुछ अलग से नहीं होता है। इनिशियलाइजेशन, वेरिएबल की इनिशियल वैल्यू होती है। कंडीशन, इस लूप के ऊपर कंडीशन अप्लाई होती है कि जब तक ये कंडीशन ट्रू है ना तब तब तक ये लूप एग्जीक्यूट होगी। इंक्रीमेंट, जो इनिशियलाइजेशन किया है ना उसको कितने डिजिट से इंक्रीज करना है, जैसे मैंने प्लस टू किया ना तो इनिशियलाइजेशन में टू का इंक्रीज होगा, प्लस वन किया तो वन का इंक्रीज होगा, और यहाँ कुछ नहीं छोड़ा ना तो फिर ये इन्फिनाइट लूप में चला जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया। Now use of for each loop. For each loop ये एरे के लिए यूज किया जाता है, special purpose. This loop work only for array, ये याद रखो, ये hundred percent I M P question है। जो ये लूप है ना ये एरे के लिए यूज किया जाता है। कौन सा लूप? फॉर ईच लूप, ये एरे के लिए यूज किया जाता है। तो for loop, for each loop का सिंटैक्स क्या है? Just write down for each keyword and जो भी एरे है आपका वो लिख दो ब्रैकेट में। ये है फॉर ईच का सिंटैक्स। तो use of dot in PHP, देखो PHP में डॉट का यूज क्या है? कॉन्कैटेनेशन। कॉन्कैटेनेशन किसे बोलते हैं? दो चीजों को जोड़ना, इसे कॉन्कैटेनेशन बोला जाता है। अगर दो स्ट्रिंग है ना तो उसको जोड़ने के लिए डॉट यूज किया जाता है। लेकिन वही अगर JavaScript का बात आता है तो जोड़ने के लिए प्लस का यूज करते हैं, याद रखो। अगर PHP है तो डॉट यूज करते हैं और अगर JavaScript है तो प्लस यूज करते हैं। अभी आप याद रखो, रखो कैसे रखना है ना।
कुछ इनबिल्ट फंक्शन दिए हुए प्री डिफाइंड फंक्शन दिए हैं, तो उसके बारे में हमें जानना है। ये टेबल 100% IMP समझ लो। और जैसे हमने JavaScript में देखे ना, वैसे ही इसकी मीनिंग है। स्ट्रिंग लेंथ, ये क्या करता है, return the length of string, number of character, कितने कैरेक्टर उस स्ट्रिंग में, वो रिटर्न करता है। स्ट्रिंग वर्ड काउंट, ये बताएगा कि आपके स्ट्रिंग में कितने वर्ड्स है, ये बताएगा। स्ट्रिंग रिवर्स, जो गिवन स्ट्रिंग है ना उसे पूरा रिवर्स कर देता है। स्ट्रिंग पोजीशन, ये बता देगा कि अगर कोई पैराग्राफ है ना, उस पैराग्राफ में आपने जो स्ट्रिंग दिया हुआ है ना उसका पोजीशन क्या है, तो वो एक पोजीशन, अ, रिटर्न कर देता है। नाउ स्ट्रिंग रिप्लेस, एक स्ट्रिंग को दूसरे से रिप्लेस करना, मीन्स फाइंड एंड रिप्लेस की तरह। Sub string, return the part of the string, specific part ये रिटर्न कर सकता है। स्ट्रिंग लोअर, स्ट्रिंग को लोअर केस में कन्वर्ट करना। सब स्ट्रिंग काउंट, ये काउंट करता है कि जो सब स्ट्रिंग है ना उसका कितने टाइम ऑकरेंस हुआ है उस पैराग्राफ में या जो भी स्ट्रिंग में। UC word, convert the first character of each word of string is upper case. जो भी स्टेटमेंट है ना उसका फर्स्ट जो लेटर होगा ना वो अप-, अपर केस में कन्वर्ट होगा। ट्रिम, ये कटिंग के लिए यूज किया जाता है। क्या कटिंग के लिए? व्हाइट स्पेसेस, व्हाइट स्पेसेस को ये रिमूव करता है। And pre define characters both side, तो स्ट्रिंग को साइड में से काटने के लिए यूज किया जाता है आपका ट्रिम, ये मेथड। ना PHP string functions, string is a series of character. अभी ये मैनिपुलेशन, ये एक स्ट्रिंग हो गया, प्रोग्राम ये स्ट्रिंग हो गया। अगर प्रोग्राम किस, आ, का कंटेंट क्या है, P R O ji R A M, ये स्ट्रिंग हो गया ना अल्फाबेट की, तो इसे बोला जाता है स्ट्रिंग, ठीक है। तो a function is a block of statement that can be used repeatedly, uh, repeatedly in a program. अगर कोई ब्लॉक ऑफ कोड बार-बार एग्जीक्यूट हो रहा है ना, तो वो फंक्शन में डालो और उसे आप रीयूज कर सकते, यूटिलाइज कर सकते हो। ओके, नाउ नेक्स्ट क्या है, PHP array. An array is a special variable which can hold more than one value at a time. इस PHP का एरे जो एक वेरिएबल की तरह ही काम करता है, लेकिन आपको पता है वेरिएबल में एट ए टाइम एक ही वैल्यू स्टोर होती है, लेकिन अगर आप उस वेरिएबल को एरे डिक्लेयर कर दिए ना, तो उस वेरिएबल में आप मल्टीपल वैल्यू एक साथ स्टोर कर सकते हो। बस इतना ही याद रखो, ज़्यादा इसमें डीप में मत पड़ो ना। Create an array in PHP. PHP में एरे कैसे क्रिएट करते हैं? PHP में एरे क्रिएट करने के लिए आपको एरे फंक्शन लिखना होता है। क्या लिखना होता है? एरे नाम का फंक्शन लिखना होता है। नीचे सिंटैक्स भी दिया हुआ है, dollar A array and value, इससे बन जाएगा आपका एरे। तो PHP में एरे, एरे कीवर्ड से यूज, अ, क्रिएट किया जाता है। In PHP there are four, uh, three type of array. एक होता है इंडेक्स एरे, दूसरा होता है एसोसिएटिव एरे, दूसरा होता है multi dimensional array. Index array, associative array and multi dimensional array. तो चलो इंडेक्स एरे देखते हैं हम क्या होता है। तो इंडेक्स एरे क्या होता है ना, तो the index can be assign automatically, means वो डेटा को इंडेक्स ऑटोमेटिकली असाइन होती है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, index always start with zero. Index हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है। और, um, इसका ये सिंटैक्स है, dollar A equal to array और डिफरेंट वैल्यूज। ओके, तो ये हो गया। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, चलो हो गया। The count function is use to return the length of array. Count function length of array return करता है, ये भी 100% क्वेश्चन बन जाता है। An array can hold many value under single name and you can access that value referring the index number. देखो एरे क्या करता है ना, मल्टीपल वैल्यू स्टोर करता है, स्टोर करता है, लेकिन अभी उसको बुलाएँगे कैसे, उसे बाहर कैसे निकालेंगे, तो इंडेक्स के थ्रू हम उसको बाहर निकाल सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है PHP associative array. PHP associative array, तो ये exam में जो अभी twenty twenty, अ, 2022 exam होने वाला है ना, मार्च या अप्रैल 2022, सॉरी 2022, ये exam जो होने वाला है ना, इसमें ये ओमिटेड टॉपिक है। ओमिटेड टॉपिक कि जो जो आपके exam में नहीं आने वाला है, तो उसमें से टॉपिक है PHP associative array, ये exam के लिए नहीं है, तो पूरा वो हमने स्किप कर दिया, ठीक है। तो नेक्स्ट ईयर हम उसके ऊपर लेक्चर लेंगे। ये भी स्किप हो गया, ठीक है। नेक्स्ट ये भी स्किप हो गया, ठीक है। उसके बाद ये भी स्किप हो गया, ये स्किप हुआ है। मल्टी डायमेंशनल एरे भी स्किप है, मल्टी डायमेंशनल एरे भी exam में नहीं आने वाला है। अभी exam में क्या आएगा, PHP functions, user defined function कौन से कौन से है। देखो मैंने आपको बताया ना, PHP का जो फंक्शन होता है ना, ये यूजर डिफाइंड ब्लॉक होता है, यूजर डिफाइंड ब्लॉक होता है कि जो बार बार उसको रीयूज करने के लिए लाया जाता है। जैसे कोई फंक्शन है, फंक्शन में मैंने इंडिया वर्ड डाल दिया और वो फंक्शन मैंने 1000 बार कॉल कर दिया, तो वो इंडिया वर्ड 1000 बार प्रिंट होगा। तो यही यूज होता है फंक्शन का, ठीक है। तो फंक्शन कैसे डिक्लेयर करते हैं, फंक्शन कीवर्ड से। ये भी आपको exam में पूछेंगे कि फंक्शन कैसे डिक्लेयर करते, क्रिएट करते PHP में, जावा में, फंक्शन कीवर्ड से, दोनों में सेम ही है, ठीक है ना। Function name are not case sensitive, जैसे मैंने बोला ना class name, function name case sensitive नहीं होता है, तो नहीं होता है, ठीक है ना। PHP फंक्शनल आर्गुमेंट्स, अगर आप कोई फंक्शन क्रिएट कर रहे हो और उस फंक्शन में कुछ इंफॉर्मेशन पास कर रहे हो ना, उसे फंक्शनल आर्गुमेंट बोलते हैं। बस इतना याद रखो, information can pass to the function through argument, इसे फंक्शनल आर्गुमेंट बोला जाता है, फंक्शन आर्गुमेंट बोला जाता है, बस इतना याद रखो। कैसे, ये देखो स्टूडेंट नाम का फंक्शन है, ठीक है, उसमें roll number and student name pass किया गया है। या देखो कॉल करते वक्त स्टूडेंट 1 एंड जो स्टूडेंट नेम है अश्विनी पास किया गया है, तो इसे क्या बोला जाता है, इसे फंक्शनल आर्गुमेंट बोला जाता है। तो चलो ये हो गया। String is always written in double quote, कोई भी स्ट्रिंग हो वो आपको हमेशा डबल कोट में ही लिखनी है।
ना रिटर्निंग वैल्यू, देखो कोई फंक्शन अगर कोई वैल्यू रिटर्न करना है ना तो उसके लिए रिटर्न कीवर्ड यूज करते हैं। कौन सा कीवर्ड यूज करते हैं? रिटर्न कीवर्ड यूज करते हैं। यहाँ देखो, यहाँ क्या किया है, एक्स प्लस वाई की एडिशन कर दी और उसकी एडिशन जेड में स्टोर कर दी, तो इस फंक्शन में जेड को रिटर्न कर दिया, ठीक है। वैसे ऊपर कैच करने वाले भी होते, लेकिन कोई फंक्शन बॉटम में से कोई वैल्यू ऊपर फेंक सकता है, थ्रो कर सकता है, उसे रिटर्न वैल्यू बोला जाता है, ठीक है, हो गया। अभी now PHP form handling, PHP form कैसे होता है कि फॉर्म हैंडलिंग इजी हो जाता है, सबमिट बटन, टेक्स्ट फील्ड, ये सब कुछ होता है। जैसे आपने HTML फॉर्म क्रिएट किया था ना, वैसी टास्क है। तो फॉर्म कैसे क्रिएट किया था PHP में, फॉर्म एक्शन वेलकम डॉट PHP, और जैसे आप लिखते हो ना वैसे ही लिखना है HTML की तरह, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। और उसके बाद स्क्रिप्टिंग डालना होता है, स्क्रिप्टिंग में क्या क्या लिखना होता है, पोस्ट एंड गेट मेथड, वो इंपॉर्टेंट बन जाती है। वो उसके बारे में आपको थोड़ा बताता हूँ कि पोस्ट मेथड किस पर्पज़ के लिए यूज़ की जाती है, पोस्ट मेथड, ठीक है। तो पोस्ट मेथड अगर आपका कोई डेटा सिक्योरली सेंड करना चाहते हो ब्राउज़र के ऊपर तो पोस्ट मेथड यूज़ करते हैं, और आपका डेटा सिक्योर नहीं है, आपका डेटा सिक्योर नहीं है तो आप उसे गेट मेथड अप्लाई कर सकते हो और वो सारा डेटा ब्राउज़र के यूआरएल में दिख जाता है। ये डिफरेंस है दोनों में। तो चलो डिफरेंस थोड़ा अच्छे से देख लेते हैं हम कि गेट एंड पोस्ट में क्या डिफरेंस है। तो चलो पहले the PHP super globals dollar get and dollar post, ये दोनों सुपर ग्लोबल्स है PHP के। दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस ये है कि dollar get is a array of variable pass with URL parameter. Means जो भी आप गेट में कुछ वैल्यू पास करते हो ना, ये ब्राउजर में दिख जाती है, तो ये थोड़ा सिक्योरिटी का भी कंसर्न हो जाता है इस केस में। पोस्ट में क्या होता है, आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो सेंसिटिव हो जाती है, एरे के फॉर्म में होती है, तो बाहर कोई उसे देख नहीं सकता, ठीक है। तो गेट कब यूज़ करना है एंड पोस्ट कब यूज़ करना है, जब आपकी कोई इंफॉर्मेशन है सेंसिटिव नहीं है और आप चाहते हो कि किसी ने देख भी लेना तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो आप गेट मेथड का यूज़ कर सकते हो। It's visible to everyone. Get method से जो भी आप यूआरएल क्रिएट करते हो ना, तो ये सबके लिए विजिबल है, ठीक है। एंड uh, सब वेरिएबल के नाम वैल्यू यूआरएल यूआरएल में दिख जाते हैं अगर आपने गेट मेथड यूज़ किया। और उसके कंपैरिजन में अगर आप पोस्ट मेथड यूज़ कर रहे हो ना, थोड़ा अलग सीन हो जाता है, तो देखते क्या क्या होता है। तो get also has a limit on the amount of information to send. अभी इसका एक, एक और एक लिमिटेशन है, गेट मेथड में जो अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन है ना उसका भी एक लिमिट है, इससे ज़्यादा 255 कैरेक्टर से ज़्यादा आप यूआरएल में डेटा एंटर नहीं कर सकते। तो ये गेट मेथड का लिमिटेशन हो गया। और it is possible to bookmark the page, हो सकता है आप इस पेज को बुक मार्क करें। हाँ, गेट में use for sending non sensitive data, ये सबसे इंपॉर्टेंट बन जाता है कि गेट मेथड अगर आपको नॉन सेंसिटिव डेटा सेंड करना है ना तो यूज करते हैं। Get method should never use a sending password. Get method अगर कोई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लाइक पासवर्ड यूज़र नेम है तो उसके लिए यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। और उसके कंपैरिजन में पोस्ट मेथड ये हाईली सिक्योर होता है। Information send from, uh, post method is invisible to everyone. आप जो भी इंफॉर्मेशन सेंड कर रहे हो ना, ये इनविजिबल होती है सबके लिए, किसी को दिखाई नहीं देगी, जैसे गेट मेथड का होता है। Post method has a no limit of data, आप कितना भी डेटा पोस्ट मेथड में सेंड कर सकते हो। Post method support advance functionality, कैसे functionality? Binary input while uploading the file on the server. तो अगर आप फाइल अपलोड करना चाहते हो सर्वर के ऊपर तो प्रेफर करो पोस्ट मेथड से। पोस्ट मेथड अपने वेबसाइट में डाल दो। तो variable are not displayed in URL, so it's not possible to bookmark the page. देखो इसका एक ड्रॉबैक भी आप बोल सकते हो, अगर आपने, अ, पोस्ट मेथड का यूज़ किया है ना तो आप अपने पेज का बुक मार्क नहीं कर सकते। जैसे देखो ये मैंने बुक मार्क करके रखा हुआ है कि एक फेवरेट वेबसाइट है तो आप बार बार उसे यूज़ करना चाहते हो तो उसको स्टार करके रखना, तो वो आपको हमेशा एक्सेसिबल रहती है ना। नीचे form connectivity database, form connectivity की बात आती है तो ये टॉपिक भी ओमिटेड है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के syllabus में से, तो ये इस साल नहीं आने वाला है। तो ये जो तीन टॉपिक्स थे, database कनेक्टिविटी, एसोसिएटिव एरे और उसके बाद, अ, मल्टी डायमेंशनल एरे भी है नीचे एरे के अंदर। <clears throat> मल्टी डायमेंशनल क्या होता है ना, एरे के अंदर एरे होता है। डेटाबेस कनेक्टिविटी नहीं आने वाला है तो उसे इरेज कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये भी नहीं आने वाला है, ये भी नहीं आने वाला, ये भी ओमिटेड है, ये भी ओमिटेड है। नेक्स्ट जाते हैं, नेक्स्ट क्या है, ये तो प्रोग्राम है, प्रोग्राम को भी नहीं लाना है, प्रोग्राम भी नहीं आने वाला है। नेक्स्ट क्या होता है, कुकीज, कुकीज एंड सेशन। देखो पहले बात समझ लो कुकीज क्या होते हैं। कुकीज ये स्मॉल टेक्स्ट होता है, small text file that server send the users computer. जब भी आप कोई वेबसाइट ओपन करते हो ना, आपको पूछा जाता है कि कुकी एनेबल करना या नहीं करना है। जब आप कुकी एनेबल करते हो ना तो सारी आपकी इंफॉर्मेशन एक टेक्स्ट फाइल में जनरेट हो जाती है और हो सकता है वो इंफॉर्मेशन सर्वर के लिए सेंड किया जाए। तो कुकी क्या होता है, small amount of text store करके रखता है। फॉर एग्जाम्पल जब आप जीमेल को लॉगिन करते हो वहाँ आ जाता है do you want to save password. जब आप सेव करते हो ना तो वो सेव पासवर्ड कहाँ जाता है, वो जाके स्टोर होता है कुकीज़ में। इसलिए कुकी थोड़ा क्रूशियल रोल, रोल प्ले, प्ले करती है। अगर आप किसी का कुकी ओपन करके देख रहे हो तो उसकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन आप देख सकते हो, ठीक है। तो cookies generally search engine optimization के लिए भी यूज किया जाता है। कुकीज सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए भी यूज किया जाता है। ये कुकीज का यूज क्या होता है कि यूजर को आइडेंटिफाई करना, उसकी एक्टिविटी को ट्रैक करना, ये सब कुकीज का काम होता है। नेक्स्ट कुकीज की तरह होता है सेशन। सेशन क्या होता है, this is use to store user information on a server to track the users activity. जैसे आपने बैंक के वेबसाइट के ऊपर लॉगिन किया हुआ है तो लॉगिन वहाँ रिकॉर्ड होता है कि आपने कब लॉगिन किया है, और जैसे ट्वेंटी मिनट कंप्लीट हो जाती है ना, आपको मैसेज आता है, साइन आउट हो जाते हो आप, सेशन एंड, सेशन एक्सपायर, ऐसे कुछ मैसेज आता है। तो सेशन इस पर्पज़ के लिए काम आता है। एक टाइम ड्यूरेशन होता है और उस टाइम ड्यूरेशन में आपको अपना काम करना होता है, ठीक है।
Web application to maintain all user information. Session क्या करता है, ऑल यूजर इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करके रखता है, ठीक है। ओके, तो चलो अभी देखते हैं समरी। तो समरी आपको अच्छी तरह रीड करना है। तो समरी में आप देख पाओगे कि क्या क्या होता है। समरी में आप देखोगे कि सर्वर साइड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जो आपका PHP है ना, सर्वर साइड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ये कहलाता है। जो हमने पूरा टेक्स्ट बुक में रीड किया है ना, वही इसका हाईलाइट दिया हुआ है। तो PHP is a server side programming language, क्योंकि इसे रन करने के लिए एक स्पेशल पर्पज सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ती है ना। PHP is script executed on server which generated dynamic web page, means PHP ये सर्वर में एग्जीक्यूट होती है और उसको क्या पर्पस के लिए यूज किया जाता है, डायनामिक वेब पेज क्रिएट करने के लिए। Now next, the PHP code can be, can also be embedded within HTML। HTML में आप PHP कोड एम्बेड कर सकते हो। क्या uh, uh, कौन सा सिंटैक्स यूज करके, देखो less than question mark PHP and question mark greater than, ये दो सिंबल यूज करके आप PHP कोड लिख सकते हो। PHP केस सेंसिटिव ओनली, कब केस सेंसिटिव होता है PHP, जब ओके, तो केस सेंसिटिव कब होता है आपका PHP, जब आप वेरिएबल डिक्लेयर करते हो, लेकिन ये नॉन सेंसिटिव बन जाता है, इनसेंसिटिव बन जाता है in case of keyword, functions and class name. PHP variable start with dollar sign followed by name. Variable always start with alphabet और अंडरस्कोर, ठीक है। उसके बाद आपको एक तो अल्फाबेट, नंबर या अंडरस्कोर ही यूज करने हैं वेरिएबल का नाम लिखते वक्त, कोई भी स्पेशल सिंबल अलाउड नहीं है। PHP variable has three different scope. First होता है लोकल, ग्लोबल एंड स्टैटिक, ठीक है। तो जो वेरिएबल फंक्शन के इनसाइड डिक्लेयर करते हैं वो होता है लोकल, जो जो वेरिएबल फंक्शन के आउटसाइड डिक्लेयर करते हैं वो होता है ग्लोबल, एंड जो स्टैटिक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं ना वो अपना वैल्यू प्रिजर्व करके रखता है throughout the execution. Now PHP support string, integer, float, boolean, array, null data type. ये mcq में आपको पूछेंगे कि identify the supported data type of PHP, ये लिस्ट आप याद रखना। थ्री टाइप ऑफ एरे होता है PHP में। फर्स्ट होता है इंडेक्स एरे, दूसरा होता है एसोसिएटिव एरे एंड तीसरा होता है मल्टी डायमेंशनल एरे। तो लास्ट के जो दो एरे है ना वो syllabus से ओमिटेड है इस साल के लिए, लेकिन ये mcq में पूछ सकता है। PHP support for each loop which iterate easily. अगर आपको एरे के ऊपर कुछ ऑपरेशन करने हैं ना तो फॉर ईच लूप कर सकते हैं, ये स्पेशली एरे के लिए डिजाइन किया गया है। String function are use to manipulate the string. String function use करते हैं स्ट्रिंग को मैनिपुलेट करने के लिए। बस आ, फंक्शन क्या होता है? Function is a block of statement होता है, ठीक है, जो हमें रिपीटिवली यूज कर सकते हैं throughout the program. Information can pass तो function call as a argument. जब आप कोई इंफॉर्मेशन पास करते हो ना फंक्शन के थ्रू, उसे आर्गुमेंट बोलते हैं या फंक्शनल आर्गुमेंट भी बोला जाता है। Now form is use to collect the information from the user, ठीक है, which you have to store in a database. Database में जो भी इंफॉर्मेशन आपको स्टोर करना है ना, वो फॉर्म के थ्रू आप गैदर कर सकते हो, कलेक्ट कर सकते हो। Form data can be submitted via get and post method. ये दो मेथड 100% IMP समझ लो, exam में पूछेंगे ही पूछेंगे इसके ऊपर सारे क्वेश्चन, ठीक है। तो PHP में दो सुपर ग्लोबल वेरिएबल्स होते हैं, वो होता है फर्स्ट वन गेट एंड दूसरा होता है पोस्ट। ये याद रखना। क्या पर्पज के लिए यूज किया जाता है? डेटा कलेक्शन के लिए गेट एंड पोस्ट ये यूज किया जाता है, इसे सुपर ग्लोबल्स बोला जाता है। ना get is an array of variable जो वैल्यू पास करता है यूआरएल में, पैरामीटर के थ्रू वैल्यू पास करता है, ये नॉन सिक्योर मेथड कहलाता है गेट। और उसके कंपैरिजन में पोस्ट मेथड होता है ना, वो एरे ऑफ वेरिएबल ही होता है, लेकिन ये क्या होता है ना, इसका जो डेटा है ना ये इनविजिबल होता है फ्रॉम यूजर से, तो इसलिए सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हाइड कर देता है और ये इम्पोर्टेंट हो जाता है जब आपके पास सिक्योर डेटा हो, तो पासवर्ड जैसा है, यूजर आईडी है, तो आप पोस्ट मेथड यूज़ करो, ठीक है। गेट का लिमिटेशन क्या है कि ये इसमें एक लिमिटेड अमाउंट ही डेटा सेंड कर सकते हो। Get should never use the sending sensitive information. जो गेट गेट मेथड है ना, वो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन सेंड करने के लिए यूज़ नहीं करते, लेकिन अगर आपको पासवर्ड जैसा कुछ सेंड करना है ना, तो फिर आप पोस्ट मेथड यूज़ कर लो, ठीक है। Do PHP data object helps to connect PHP code, ये आपका डेटाबेस के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन इस साल डेटाबेस का क्वेश्चन आपको नहीं आएगा। Cookies are sent along the when browser request server pages. देखो जब ब्राउजर सर्वर पेज का रिक्वेस्ट करता है ना, तो आपके पीसी में पहले कुकी आके बैठ जाएगा, जो सारी इंफॉर्मेशन आपकी स्टोर करके रखता है कि आप क्या क्या एक्टिविटी कर रहे हो। सेशन क्या करता है, आपके एक्टिविटी के ऊपर ट्रैक रखता है और एक आपको टाइम ड्यूरेशन देता है, उस टाइम ड्यूरेशन में आप क्या क्या एक्टिविटी कर रहे हो वो उसमें नोट डाउन हो जाती है। तो चलो हम्म, इतना ही था समरी में। तो समरी में आप देखोगे गेट एंड पोस्ट मेथड के ऊपर ज़्यादा फोकस है, गेट एंड पोस्ट मेथड तो अच्छे से करके रखना, ठीक है। एंड बाय डिफॉल्ट मेथड होता है गेट, याद रखना। जब आप HTML page use कर रहे हो ना, उससे कुछ ऑपरेशन कर रहे हो, तो बाय डिफॉल्ट मेथड होता है गेट, ये भी exam में पूछ सकते हैं ना। अभी हम आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर के ऊपर। क्वेश्चन आंसर की बात आती है तो PHP is a dash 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 scripting language, तो इसका आंसर क्या होता है, ये होता है सर्वर साइड, सर्वर साइड ये इसका आंसर है, ठीक है। PHP is a dash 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 language that there is no need of compilation, इसे बोला जाता है कंपाइल के ऑपोजिट होता है इंटरप्रिटेड, इंटरप्रिटेड, ठीक है, इंटरप्रिटेड। और अभी, अ, फिल इन द ब्लैंक में इतना टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, अगर स्पेलिंग मिस्टेक भी हुआ तो भी अभी बोर्ड ने जो नया रूल निकाला है, उम, तो उसमें अगर आपके फिल इन द ब्लैंक में ब्लैंक है और थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, कुछ एक्स्ट्रा आ गया ना, तो भी चलेगा, क्योंकि अभी ये जो क्वेश्चन है ना मैन्युअली चेक होने वाला है, टीचर चेक करने वाले, तो टीचर को समझ में आ जाता है कि गलती से हुआ होगा या कोई थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक भी हुआ ना, तो भी आपको मार्क्स मिल जाएँगे। तो ये आपके लिए एक गुड न्यूज़ है, अच्छी तरह आप ये आंसर लिख लेना। नाउ नेक्स्ट क्या है, a variable start with dash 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 sign followed by variable name. Simple answer इसका डॉलर, कहाँ गया डॉलर, डॉलर, ठीक है। And dash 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 is a variable which can hold more than one value at a time, इसका नाम है एरे। एरे एक से ज़्यादा वैल्यू स्टोर करके रखता है, ठीक है। Information can be pass through function through, इसे आर्ग्यूमेंट भी बोला जाता है एंड फंक्शनल आर्ग्यूमेंट भी बोला जाता है। तो आर्ग्यूमेंट या फंक्शनल आर्ग्यूमेंट ये इसका आंसर है, ठीक है। तो चलो हो गया fill in the blank. Now state true और फॉल्स, इसके लिए मुझे पेन लेना पड़ेगा, ठीक है। PHP is a platform dependent language, देखो डिपेंडेंट बोला गया तो ये फॉल्स हो गया ना, ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है। JavaScript, PHP script ये टोटली प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज है। Underscore post, dollar underscore post is an array of variable pass via URL parameter. देखो पैरामीटर से जो पास करते हैं वो होता है एरे ऑफ वेरिएबल होता है, ठीक है। अब function is a block of statement that can be use repeatedly in a program, correct है। PHP can not be embedded along the with HTML, कर सकते हैं ना, समरी में हमने देखा, तो ये हो गया फॉल्स। PHP हम एम्बेड कर सकते हैं HTML के साथ और HTML भी एम्बेड कर सकते हैं PHP के साथ, दोनों एक साथ कर सकते हैं। Get should never be use for sending a sensitive information, correct है, क्योंकि गेट में जो भी आप इंफॉर्मेशन सेंड करते हैं ना वो ब्राउजर की यूआरएल में दिख जाती है, और अगर इस केस में अगर आप पासवर्ड सेंड कर रहे हो ना तो आपको पासवर्ड किसी को भी पता चल जा-, जाएगा, तो इसलिए गेट ये सेंसिटिव इंफॉर्मेशन सेंड करने के लिए यूज नहीं करती, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। ना multiple choice single selection, the program file of PHP have extension dot PHP, ये इसका एक्सटेंशन है डॉट PHP। और variable declare dash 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 a function has a global scope, जो, जो variable outside of the function declare करते हैं ना उसका स्कोप ग्लोबल होता है। The dash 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 function return a part of string, trim तो नहीं होगा क्योंकि ये कट करने के लिए होता है। यूसी वर्ड क्या होता है, वर्ड का काउंट करने के लिए होता है। स्ट्रिंग पोजीशन, स्ट्रिंग का पोजीशन रिटर्न करने के लिए होता है, और सब स्ट्रिंग ये पार्ट ऑफ स्ट्रिंग रिटर्न करने के लिए होता है, तो सी इसका आंसर है। Now multiple choice two correct option, the dash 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 and dash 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 are valid data type in PHP.
देखो वो वो मैंने बताया ना कि आप याद रखना कि कौन से कौन से डेटा टाइप है। तो सबसे पहले आता है एरे और उसके बाद आता है इंटीजर, बाकी इसमें नहीं प्रेजेंट होते। ये थोड़ा हम्म, आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि JavaScript के डेटा टाइप अलग होते हैं, PHP के अलग अलग होते हैं, तो मिक्स मत करो। Single line comment in PHP possible using single line, एक तो डबल स्लैश यूज करते हैं एंड हैश यूज करते हैं PHP में, ठीक है। Now multiple choice three correct option in PHP, three type of array are index array, associative array and third one is a multi dimensional array. बाकी सब कुछ कोई होता ही नहीं है एरे, ऐसे कुछ एरे होती नहीं, स्टार्टिंग के तीन ही सही है। तो चलो नेक्स्ट क्या है, the scope of variable can be, एक तो लोकल हो सकता है, ग्लोबल हो सकता है, स्टैटिक हो सकता है, बाकी जो कोई कोई होता ही नहीं, यूनिवर्सल भी नहीं होता है। तो लोकल, ग्लोबल एंड स्टैटिक हो गया। आंसर ब्रीफ मैं नोट्स में दे दूंगा, ठीक है, तब आप कर लेना। Write a program for following, अब ये आपको <clears throat> जनरली नहीं पूछेंगे exam में, लेकिन करके रखो, PHP के प्रोग्राम करके रखो फॉर आपके भी काम में आएगा। लेकिन जो बोर्ड ने पैटर्न भेजा है, question paper pattern, उसमें PHP का कुछ मेंशन है नहीं, तो फिर ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर PHP आ गया तो आप इसके लिए रेडी रहो, लेकिन मैं आपको बोर्ड का syllabus भी दिखाता हूँ, आप ही प्रेडिक्ट कर लेना कि कहाँ गया syllabus. Question paper format of IT science, ये देखो ये question paper फॉर्मेट है और यहाँ क्लियरली मेंशन है। ये देखो ये बोर्ड ने syllabus भेजा हुआ है और यहाँ लास्ट में मेंशन है क्वेश्चन नंबर 8 में कि JavaScript प्रोग्राम, और यहाँ भी JavaScript प्रोग्राम है और ऊपर HTML प्रोग्राम और नीचे भी HTML प्रोग्राम। तो यहाँ PHP का कोई मेंशन ही नहीं है, ठीक है। तो जावा का ही आएगा और हो सकता है एक जावा का आए और एक PHP का आए, तो आप जावा के लिए रेडी रहो क्योंकि PHP कोई कोई तो एक की अच्छी तरह प्रिपरेशन करो, तो PHP स्किप कर लो सिंपली। वैसे तो पूछने वाले है नहीं, पूछेंगे नहीं, लेकिन पता नहीं बोर्ड का कुछ बोल नहीं सकते, वो ऑन द स्पॉट चेंज कर सकते हैं। लेकिन जो paper pattern भेजा हुआ है बोर्ड बोर्ड ने, उसमें तो ऐसे कुछ मेंशन नहीं है PHP का, PHP का मेंशन नहीं है, सिर्फ JavaScript का मेंशन है। लेकिन डिसीजन इज यूअर्स, मैंने बताने का काम किया है। अगर exam में PHP के ऊपर प्रोग्राम आ गया तो फिर मुझे नहीं कोसना है, ठीक है। तो ये जो है वो मैंने आपको बता दिया। तो चलो हम्म, अब इसे स्किप करते हैं और हमारे मेन टॉपिक पर आते हैं, टेक्स्ट बुक। तो ये आपका बाकी प्रोग्राम आप अच्छे से कर लेना, ठीक है। तो चलो ये था PHP का जो भी Quick revision, और इसके रिगार्डिंग जो भी नोट्स रहेंगे मैं डिस्क्रिप्शन में आज नहीं कल आ, वो दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलो इसी के साथ मैं ये सेशन एंड कर रहा हूँ। जो भी आपका अभी आपका एक सिंगल चैप्टर बाकी है शायद से, एमर्जिंग टेक्नोलॉजी जो है इजी चैप्टर है, वो भी मैं कवर अप कर लूँगा। तो ऑलमोस्ट आपका 90% syllabus हो चुका है, जो Quick revision का 10% या 5% कह लो वो बाकी है, वो भी हो जाएगा। तो चलो मैं सेशन एंड कर रहा हूँ इसी के साथ, बाय एवरीवन।